सब्सक्राइब कीजिए tech guru support चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि samsung मोबाइल में Sim card lock kaise karte हैं। तो अगर आपके पास भी samsung का मोबाइल है और आप अपने सिम कार्ड को लॉक करना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। मैं आपको samsung मोबाइल में Sim card lock setting बताने वाला हूं। तो चलिए सीखते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग वाले ऐप को ओपन कर लेना है। तो आपको यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा बायोमेट्रिक्स एंड सिक्योरिटी। अगर आपको सेटिंग में कहीं पर भी सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल रहा है तो उसको आपको ओपन कर लेना है। सिक्योरिटी में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है थोड़ा सा और नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा अदर सिक्योरिटी सेटिंग, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आपको setup sim card lock पर क्लिक कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर आपको वो ऑप्शन मिल जाएगा लॉक सिम कार्ड। तो सिम कार्ड को लॉक करने से पहले आपको अपना सिम कार्ड सेलेक्ट करना होता है कि आप अपने कौन से सिम को लॉक करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं अपने जियो सिम को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आपको लॉक सिम कार्ड के बगल में एक बटन दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछेगा enter your current SIM card PIN. अगर आपने पहले भी कई बार अपने सिम को लॉक किया है तो आपने उस वक्त जो पिन डाला था वो आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा। और अगर आप पहली बार अपने सिम को लॉक कर रहे हैं तो आपको अपने सिम कार्ड का default Sim Pin डालना होगा। अब ये क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। हर सिम कंपनी का एक default Sim Pin होता है। ओके, जियो का जो default Sim Pin है वो है जीरो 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 जीरो, यानी कि चार बार जीरो। और एयरटेल का default Sim Pin है एक दो तीन चार। ध्यान रखिए एयरटेल का जो सिम पिन है एक दो तीन चार वो सभी एयरटेल यूज़र के लिए है, ऐसा नहीं है केवल एक लोगों के लिए। ओके, और जियो का जो सिम पिन है जीरो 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 वो सभी जियो यूज़र के लिए है, जितने भी लोग जियो का सिम इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर मैं जियो का सिम पिन डाल देता हूँ एक दो तीन चार, चार बार जीरो, ओके करना है और आपका सिम लॉक हो जाएगा। अगर आप अपने एयरटेल सिम को लॉक करना चाहते हैं तो एयरटेल पर क्लिक कीजिए, इसको लॉक वाले ऑप्शन को क्लिक कीजिए और यहाँ पर अपने airtel Sim Pin को डाल दीजिए एक दो तीन चार, ओके कीजिए और आपका एयरटेल का सिम भी लॉक हो जाएगा। अब जैसे आप अपने मोबाइल को रिस्टार्ट करेंगे तो वहाँ पर आपसे पासवर्ड मांगेगा। अब देखिए यहाँ पर आपके मन में आ रहा होगा कि भाई जब एक ही सिम पिन सबके लिए है तो कोई भी मेरे पासवर्ड को ओपन कर सकता है, तो आपकी बात लाजमी है। लेकिन यहाँ पर आप चाहें तो अपना मनपसंद का पिन भी डाल सकते हैं, लेकिन शुरुआत में आपको डिफ़ॉल्ट पिन डालना पड़ता है, ओके, कंफर्मेशन के लिए। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा चेंज सिम कार्ड पिन, इस पर क्लिक कीजिए और आप एक नया पिन यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ से आप पिन चेंज कर सकते हैं और वो पिन आपको याद रखना पड़ेगा, वरना आपका सिम कार्ड ब्लॉक भी हो सकता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।